ओम नमः शिवाय दोस्तों, हार्दिक स्वागत है आपका हमारे channel The Knowledge Centre में। दोस्तों, आज के इस Video में हम आपको धनवान बनने और धन प्राप्ति के अचूक उपाय या उनको आप टोटके भी कह सकते हैं, वो सब बताने वाले हैं। ये सब उपाय रावण संहिता से लिए गए हैं। हम सब जानते हैं कि रावण जरूर राक्षस कुल का था, लेकिन साथ में वो ब्राह्मण था, प्रकांड विद्वान था, शिव का महान भक्त था। उससे बड़ा शिव का भक्त आज तक कोई नहीं हुआ। शिव को प्रसन्न करने के लिए उसने कैलाश पर्वत तक को अपने हाथ में उठा लिया था। कई बार अपने शीश काटकर महादेव को चढ़ा दिए थे। रावण में बुराई जरूर थी, लेकिन साथ ही वो ज्ञान का भंडार था, राजनीति और कूटनीति का ज्ञाता था। रावण ने शिव को प्रसन्न करने के लिए शिव तांडव स्तोत्र की रचना भी की थी, जिसे उसने जब पहली बार शिव के लिए गाया था तो शिव ने कैलाश छोड़ दिया था और महादेव रावण के समक्ष आ गए थे। आज भी शिव तांडव स्तोत्र की बहुत महिमा है। अब यहाँ कई लोगों के मन में ये सवाल बार-बार आता है और हमसे कमेंट में पूछते भी हैं कि इन उपायों से कोई लाभ होता है या ये सब ऐसे ही बेकार हैं। तो हम यहाँ आपको एक बात स्पष्ट करना चाहते हैं कि जो भी उपाय शास्त्र सम्मत हैं, उन उपायों को हमारे ऋषि मुनियों ने, हमारे पूर्वजों ने पहले परीक्षण किया था, आजमाया था, उसके बाद ही उन उपायों को मनुष्य जाति की भलाई के लिए सौंपा था। दोस्तों, किसी भी उपाय को करने से पहले सबसे ज़रूरी है आपका अपने ईश्वर के ऊपर पूरा विश्वास और अपने ऊपर भी पूरा विश्वास होना चाहिए। कई लोग हमसे पूछते हैं कि इन उपायों को करने से कुछ गलत तो नहीं होगा। हम उन सबसे यही कहना चाहते हैं कि पहले आप विश्वास रखकर सच्चे मन से पूरी श्रद्धा के साथ उपाय करिए, लाभ अवश्य मिलेगा। उदाहरण के लिए, जब भी आप बीमार होते हैं तो उस समय आपको जब तक अपने डॉक्टर और उसकी दी गई दवा पर भरोसा नहीं होगा तब तक आप ठीक हो ही नहीं सकते। जीवन में सारा खेल आपके विश्वास का है दोस्तों, जितना विश्वास उतनी ही सफलता। खैर, आगे बढ़ते हैं। तो रावण ने रावण संहिता में अपने सारे ज्ञान को इकट्ठा करके इस ग्रंथ की रचना की थी। अपने सारे ज्ञान और अनुभव को उसने रावण संहिता में बताया है। कई चमत्कारी और तांत्रिक उपाय इसमें बताए गए हैं।
यहाँ हम आपको तांत्रिक उपाय नहीं बता रहे हैं, सिर्फ साधारण उपाय बता रहे हैं जिनको करने से कोई नुकसान नहीं है। पहला उपाय जो रावण संहिता में बताया गया है वो ये है कि जो व्यक्ति रोज नियमित रूप से शिव की पूजा करता है, शिवलिंग पर दूध और बेलपत्र अर्पित करता है, उसके घर में कभी धन की कमी नहीं होती। दूसरा उपाय कार्तिक अमावस्या को करना होता है। कार्तिक अमावस्या के दिन जो कोई अपने घर में या घर के आसपास बेल का पौधा लगाता है और नियमित रूप से उसे पानी देता है, उसके यहाँ कभी धन की कमी नहीं होती। स्थिर लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए, धन की आवक बढ़ाने के लिए कार्तिक के महीने में नियमित रूप से जल देने से और शाम के समय बेल वृक्ष के नीचे गाय के घी का दीपक जलाकर श्री सूक्त का पाठ जो कोई व्यक्ति करता है उसको जीवन में कभी धन की कमी महसूस नहीं होती। अपने घर में रोजाना शिव तांडव स्तोत्र का पाठ करने वाला व्यक्ति कभी भी आर्थिक समस्या से परेशान नहीं होता। दोस्तों, ये उपाय सरल हैं, आप जरूर अपने ईश्वर पर विश्वास रखकर इन्हें करें। जानकारी अच्छी लगी हो तो Video को लाइक करें, शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों को इसका लाभ मिले। और इसी तरह की नई जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन करें। मिलते हैं अगले Video में एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप और आपका परिवार सुरक्षित रहे। धन्यवाद।